हेलो गाइस गाड़ी नाम के स्वाग में आपका स्वागत और आज मौझूद है MO Jounti Plus जी हाँ हाली में लॉंच हुआ है February महीने में Jounti Plus Electric Scooter है और इस स्कूटर की खास्वात यह है कि यह गाड़ी यसी की आती है जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर आपको देख रहा होगा unlock, lock और यह start और यह start तो यह इसे unlock किया यह यहाँ से lock किया तो बिसके लिए आप ऐसे भी कर सकते हो और यह जो key है यह आपको bike की तरह देखने को मिल जाती है जो कि काफी 10,000 रुपे के आसपास है और आप यह जो color variant यह yellow और black color का combination है जो कि काफी ज़्यादा premium नजार आ रहा है काफी बढ़ी लग रहा है इसका जो design है यह भी काफी ज़्यादा अच्छा लग रहा है और बात कर लेते हैं कि क्या कुछ खास देखने को मिलता है तो यहाँ पर MO का badge देखने को मिल जाता है MO लिखाओ देखने को मिल जाता है यह जो sleek LED DRL के साथ यहाँ पर आपको indicator lights देखने को मिल जाती है यह बल्ब है यह आपको LED देखने को मिल जाती है यहाँ पर भी बल्ब है और साथ ही अगर हम बात करते हैं नीचे हेडलाइट की तो यह भी आपको LED देखने को मिल जाती है और यह आपको DRL देखने को मिल जाते हैं बाकी सब आपको इसमें बल्ब देखने को मिलता है इसके ल लॉक कर देता हूं अगर यह लॉक है और कोई भी स्कूटर को छेड़ रहा है तो जायर भी बात है यह शोड मचाने लगेगा जैसे कि इसने अभी मचाया था तो बात कर लेते हैं तो यहां पर अगर आप देखते हो तो यहां पर यह आपको फाइबर देखने को मिल जाता है यह जिसे आप कह सकते हो और यहां नीचे की तरफ आपको 10 इंच के टाइर देखने को मिल जाते हैं अगर आपको स्पोटी स्पोर्ट पावर यह आपको लिख़ओ देखने को मिल जाता है और सैर्ड से अगर अप देखते हो तो काफ़ी काफी बढ़िया नजल आ यहां पर अगर आप देखते हो तो यहां पर भी आपको अच्छा खासा लेग रूम देखने को मिल जाता है यहां आपको key ignition का switch लेखने को मिल जाता है यहां पर एक hook है और यहां पर आपको एक छोटा सा storage space देखने को मिल जाता है और यहीं पर अगर आप देखते हो तो यहां पर आपको USB port भी देखने को मिल जाता है जिससे आप अपना phone चार्ज कर सकते हैं इसके लाव अगर आप यहां पर आते हो तो यहां पर आपको एक charging port द कहां पर भी आपको को spring loaded gas suspension मिल जाते हैं और ये जो bike है ये पूरी तरह tubular frame पर बनी हुई है इसके लावा इस स्कूटर की खास बात यह है कि आपको 160 mm का ground clearance देखने को मिल जाता है जो की काफी high ground clearance है और सबसे खास बात इस स्कूटर में यह है कि आपको 130 mm की seat height देखने को मिल ज दिये जिसके चलते छोटे riders जो है वो भी इसे असानी से चला सकते है और इस स्कूटर का curve weight 83 kg है जो की काफी जादा बढ़िया है स्कूटर के लिए वहीं अगर वहिकल के maximum gross weight की बात करें तो आपको 230 kg देखने को मिल जाता है जैसे कि friend में आपको 10 inch के tires मिल देते है रेर में आपको 10 inch के tire हैं लेकिन ये वाला जो LVW का design है यहाँ पर थोड़ा अलग है friend में आपको design अलग देखने को मिलता है और rear में अलग देखने को मिलता है अगर आप friend में मैं आपको एक बार और दिखाए तो friend में इस तरीके का design देखने को मिल जाता है यह आप देख रहे होगे यह भी आपको बल्ब मिलते हैं यह भी बल्ब मिलता है और पीछे की तरफ आपको यह भी काफी अच्छा और यूनीक सा देखने को मिल जाता है यहाँ पर आपको side stand भी यहाँ पर काफी बढ़िया दिया है silver finish में दिया है कोई महिला मित्र आपके साथ या फिर परिव हम इस instrument panel की बात करें तो यहाँ पर आपको यह proper digital मिलता है लेकिन यह जो है काफी old नजर आ रहा है काफी पुराना नजर आ रहा है कि मुझे लगता है कि एक लाग दस हजार रोपे का scooter है उसमें इस तरीके का instrument cluster काफी जाधा पुराना है हाला कि अगर आप switches वगरा देखते ह हो तो इनकी quality काफी बढ़िया नजर आ रही है होड मी ठीक ठाक बसता है और यहाँ पर भी switches वगरा देख रहे हो तो काफी बढ़िया quality के यह लग रहे है इसके लाब यहाँ पर engine quiz switch और anti-theft alarm का button वगरा देखने को मिल जाता है यहाँ पर अगर आप meter में देख रहे होंगे तो यहाँ पर basically देखा जाए तो यहाँ पर यह speedometer है और यह जो battery है यह उसकी range है यहाँ पर आपको autometer देखने को मिल जाता है इसके लाबा बाकी कुछ नहीं है बाकी मैं एक बार stand हटा कर आपको दिखा देता हूँ क्या कुछ देखने को मिलता है तो यह basically कुछ नहीं है यह यहाँ पर आप देख रहे हूँ यह speedometer है यह यह पर आपको battery का meter देखने को मिल जाता है बाकी के लाबा यहाँ पर और कुछ नहीं है जैसा कि बाकी स्कूर्टर में आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पर साइड स्टेन्ट लगा है तो कितना भी accelerate कर लो यह scooter चलेगा ही नहीं तो यह एक अच्छी चीज़ है सेफटी के लिहाज से और अगर हम सेफटी की बात करी ही रहे हैं आपको इलेक्ट्रोनिक असिस्टेंट ब्रेकिंग जिस्टेंट मिल जाता हैं इंजन की स्विच जैसा की बता है एंटी थेफ्ट अलार्म साइड सेंड सेंसर सेंटर लॉ भी स्टोरेज स्पेस देखने को नहीं मिलता है जो की काफी एक बिकार चीज है और यहां पर लेकिन स्विच आपको दिया हुआ है कि आप इसे इस तरीके से अन आफ भी कर सकते हैं बैटरी की पावर सप्लाई को यहां पर यह जो ग्रेब रेल्स है यह मैटल का है जो की मु निकाल सकते हो तो आप इसे इस तरीके से यहां से इसे ओपन कर सकते हो और बैटरी को आप इस तरीके से ऐसे निकाल सकते हो तो आपकी यह वाली बैटरी पूरी तरह डिस्चार्ज हो गई है चार्जिंग कोई ऑप्शन नहीं है तो आप दूसरी बैटरी मंगा के इसमें ल तो Amojonty Plus जो की एक लाग दस हजार रुपे का स्कूटर है इस स्कूटर में आपको अगर देखा जाए तो जो पावर है वो 1.265 किलोवाट से पावर मिलती है और जो इसकी मोटर है वो ब्रशलेस DC मोटर मिलती है जिसकी रेंज एक बार फुल चार्ज होने के बाद 120 किलोमीट तक है और देखा जाए जिरो से 60 परसेंट चार्ज होने में यह लगबएक दो घंटे का समय लेती है अगर आप इसे घह में चार्ज करते हो वहीं 0 से 100 परसेंट इसे चार्ज होने में लगबग 3-5 गंटे का समय लगता है फास्ट चार्जिंग अविलेबल है और देखा जाए इसमें आपको रेटिंग 60 V40 AH की देखने को मिल जाती है लीथियम आयन बैटरी है इसमें जो की आप देख सकते हैं अब चलते हैं इसकी टेस्ट राइड पर और चला के देखते हैं कि इसकी परफॉमेंस कैसी है तो दोस्ता हम चल रहे हैं MO Jonti Plus की राइड पर और चलाते हैं इसमें जो टॉर्क है वो काफी इनिशली देखने को मिल जाता है जो की काफी जादा बढ़िया तॉर्क आप देख सकते हो और इसमें अगर आप देखोगे तो इसकी जो टॉप स्पीड है वो बिसिकली 60-65 के आसपास ही है इससे जादा इसकी टॉप स्पीड नहीं है लेकिन हाँ चलाने में काफी बढ़िया लग रहा है इन्फेक्ट इसकी जो ब्रेकिंग है वो भी काफी जादा जबर्दस देखने को मिल जाती है सेफटी की लिहाज से इस स्कूटर में एक बेस्ट पार्ट यह है कि अगर आप आगे वाली या पीछे वाली कोई भी ब्रेक दबाते हैं और एक्सेलरेट करते हैं तो एक्सेलरेट होगा ही नहीं यानि कि इसकी स्पीड बढ़ेगी नहीं इसलिए जब तक आपका ब्रेक से प्रॉपर हाथ भटा रहेगा तभी ये स्कूटर चल पाएगा चुकि काफी ज़दा बढ़िया है राइट क्वालिटी बहुत ज़दा बढ़िया है इतनी ज़दा स्टिफ नहीं आपको चलाने बहुत ज़दा मज़ा हैगा तो ऐसी भी कोई दिक्कत नहीं अगर आप नजर नहीं आएगा और आप इसे चला भी सकते हैं चलाने के दौरान आपको काफी सादा ये मज़ेदार भी लग लेकिन मुझे थोड़ा सा ये ओवर प्राइजड नजर आ रहा है देखा जाए तो इस कीमत में आपको ओकी नावा काफी अच्छा-खासा स्कूटर ओफर कर र रही है